लिए नमस्कार मैं हुँ जोट्साचारी डॉक्टर विंत्रपाथी आप देख रहें भागी गुरु कारिक्रम भागी गुरु कारिक्रम में आपका बहुत-बहुत स्वागत है आज हम आप से बात करेंगे कि आज का महामंत्र क्या है इस महामंत्र कर जब कैसे करेंगे और बात करते हैं आज के महामंत्र की आज का जो महामंत्र है महा मंत्र है ओम अनलक्ष्माई नमा ओम अनलक्ष्माई नमा यह महा मंत्र बहुत बड़ा महा मंत्र है और बहुत ही ताकतोर और प्रभासाली मंत्र है इस मंत्र का जब करने से कभी भी जीवन में आपको लक्ष्मी की कभी कमी नहीं होगी आपके घर में धन धान इसे अब बात करेंगे आज के पंचांग के आज 28 अपरेल 2023 दिन है शुक्रवार और तिथी है अश्टिमी जो साम चार बच के तीन मिनट तक रहेगा पुशिन अच्छत्र है जो सुबह नो बच के बावन मिनट तक रहेगा शुक्लपक शैसूल योग है सुर्योदे हो चुका है सुबह 5 बच के 43 मिनट पर सुर्यास्तो का साम को 6 बच के 44 मिनट पर चंद्रमा आज रहेगा करकराशी में सुब समय 11 बस के 22 बस के 45 मिनट तक रह możemy रहेगा रहु काल है 10 बस के 40 मिनट से ले कि 12 के 18 मिनट तक रहेगा पकर्श्युम दिशा का दिशाशुल है आपको एक बात का ध्यान रखना है क By마 चंद्रमा है है करक राशी में जब चंद्रमा करक राशी में अपनी ही राशी पर है तो आज आपको अपनी फर्टाइल आइडिया को इंप्लेवेंट करें अपनी मेजिनेशम को रियल्टी में बतलें और जो भी प्लान करेंगे वो सफल रहेगा राहुकाल में किसी भी कारे की सूरुआत न करें दूसरी बात का ध्यान रखना है कि दिशासल्मे यात्रा करने से परेज करें सुम मुर्ट में अगर कोई भी कारे करते है ता आपके लिए लाप परद रहेगा अब आईए बात करते हैं बारह राश्यों की बारे में कि आज की बारह राश्या क्या कहती है कौन फिल्म बनाएगा, कौन कहानी लिखेगा, कौन पत्रकार बनेगा, कौन साहितिकार बनेगा, कौन नेता बनेगा किसको सरकार से लाह मिलेगा, कोन भूमी भून खरीदेगा, यह सारी बाते बताऊंगा आपके लिए कौन सांग कसुब रहेगा, किस रंग के प्रयोग करने से अपार्जम होता मिलेगी यह भी आपको बताऊंगा और आपको क्या सौधानी बरतनी है, क्या उपाय करना ये भी बताऊंगा आईए सुरुवात करते हैं मेश राशी से जो मेश राशी की जातक हैं, आज आपका आतनबल काफी बढ़ा हुआ रहेगा मनोबल उचा रहेगा, क्योंकि जो भी आप सोचेंगे वह पूर्ण होगा महत्तो कंशायम की पूर्ण होगी, आज आपको धनलाब मिलेगा माली हाला तच्ची होगी, नेप्रकार के वेपार करने के आउसर मिलेगे नोकरी के लिए आज का दिन सरवाधिक अच्चा है, नोकरी मिल सकती है, साथ ही साथ आज आपका पुद्वनद्वी होने का योग बंदा है, नई योजनाए आपकी सफ़ल होगी पत्नी के स्वास ठोले करके चिंता समाप्त होगी, पिता का सुख मिलेगा, गाड़ी टेज न चला में और नए प्रकार का कार किसी विष्टेंजर ग्रक्ति के साथ न करें, न कोई लिन देन करें सौधानी का ब्रतनी है, सौधानी आपको ये ब्रतनी है कि अपने लक्ष पर विशेज ध्यान दें, उपाय क्या करना भगवान सिर्जी की अरादना करें, ओम नमाश शिवाय मंतर का जब करें और गर्मी का मौसा में चिडियों को दाना पानी जरुख खिला में सुभंके तीन, सुभंके पीला, लक मीटर है आठ, हरे क्रिशना, बात करते हैं ब्रिश राशी के, जो ब्रिश राशी की जातक हैं, आज का दिन आपके लिए काफी अच्छा है, आज आपका मौनोबल काफी मुचा रहेगा, आपका मन परसंद रहेगा, आज जो भी एफर् पोड़ होगी, रोजी रुजगार के चत्र में किया गया प्रयास आर्तक होगा, बड़ा लाब होगा, भूमी खरिश सकते हैं, प्रापल्टी त्यादी खरिचने का आउसर भी लेगा, स्वास्त को ले करके सचेत रहें, स्वास्त के रोगों सत्रु को हलके में न लें, और क सौधानी के अपरत्नी हैं, अपने मन को नियंत्राल में रखें, उपाय क्या करना है, आज आप क्या करें कि ओम सोम सो मायनमस मंत्र का जब करें, माधुर का की फूजा करें, और सफेद बस्तू का दान करें, शुभंके तीन, सुबरंगशी ग्रीन, लग मीटर है आठ, हरे क पलता हर्ण करने मिठू राशी की, जो मिठू राशी की जातक है, आज का दीन आपका बहुत इबैकरीन है, समैन कूल है, समय का लाब उठाईए, समय को कैसे इंप्लिमेंट करेंगे, कैसे कारीओं को करेंगे, उसruktur को और से लिए अजकी प्रगत होगई, परिवार में शु मिलेगा मान सम्मान पुरशकार मिलेगा नए प्रकार की ब्यापवार खोल सकते हैं स्टार्टप पितादी खोलने का उस्तर मिलेगा सेयर ट्रेटिंग से धनलाब मिलेगा फाइनेंस के चत्र में बड़ा कारे करेंगे जिद आप सीये हैं मैनेजमेंट के चत्र में ता आज बातों में ना वें उपाय क्या करना है हनवान जी की आराधना करें चिडियों को धाना पानी दें गाये को हर अचारा खिला में शुबंके चेज सुबरंगे सफेद लक मिठरे साथ हरी कृष्णा बात करतें करकराशी कि जो करकराशी की जाटक है आज आपको अपनी के लिए आज का दिन भेतरी नहीं रोगों सत्र उपरास्त होंगे माली हालत सुद्रिण होगी विदेश यात्रा का योग बनना है आयात निद्यास से धन मिलेगा परिवारी की श्रति आपके अच्छी होगी माता-पिता का शुक मिलेगा बहनों का सहयोग मिलेगा किसी महिला म मगान भूले नात के अरादना करें ओम सोंसो माय नमा इस मंतर का जब करें सुबंके साथ सुब्रंगे सफेद लकमी तरह साथ अरे कृष्णा बात करतें सिंग राशी के जो सिंग राशी की जातक है आज आपको अपने अलस्टे का परिता करी अपने लक्षपर लग आज आप कई ऐसे कारे करेंगे जिसका मुनोबल उंचा होगा, आपकी योजनाएं आपको सफलता दिलाएगी, बैपारी किस्तिते अच्छी होगी, नए प्रकार की बैपार करने का उसर मिलेंगे, प्रगर्टी का योग बनना है, चतुर्दिक, विकास ते परिवार में उतरो आप मिलेगा, खेल के चत्र में, आज आपको पुरस्कार मिलेगा, अंतराश्टी, अस्तर पख्याती मिलेगी, जद्या बैग्यानिक है, शाहितिकार है, लेखक है, तो खुछ बड़ा कारे कर सकते हैं, उसके लिए आज का दिन अच्छा है, सौधानी के अबरतनी है, आपन सन्याराशी की जातक है, आज का दिन आपके लिए बहुत ही अच्छा, आपकी संताने बहुत अच्छी करेंगी, संतत्यों की प्रगत से मन परसंदर रहेगा, विद्यार्टियों के लिए आज का दिन बैतरीन है, जो विद्यार्टिय अपनी केरियर को ले करके परिशान है, आज उनका career established होगा चाहा विज्यान के चत्र में हो चाह ध्यात्म के चत्र में हो चाह मेडिकल के फिल्ड में हो चाह लाग के फिल्ड में उनके लिए आज को दिन काफी अच्चा है लेखन-कार से धन मिलेगा मान सम्मान सुकh प्रापत होगा भूम भीओन करेस सकते हैं प्रापल्टी को ले करके आपकी जो परिशानियां दूर होंगी नए तरह के कारे करेंगे दूर देश के आत्रा हो सकते है धात्मिक विकास होगा और जो आपकी भीवाद चलना बहुत दिनों सो सौल होगा पत्नी का सहयोग मिलेगा पत्नी को नोकरे मिल सकते हैं पत्नी की हेल्थ को लेकर करके आपकी चिंता समापत होगी सौधानी के अबरत नहीं है नकरात्मक सोस से बच्चें उपाय क्या करना है आज गरीबों को भोजन करामे और आज आपको क्या करना है कि चिडियों को दाना पानी देना न भूले सुबंके आठ सुबरंगे हरा लक मीटर है साथ हरी कृष्णा बात करते हैं तुलाराशी की जो तुलाराशी की जातक है आज आपके येस पत परतिष्टा में व्रद्धी होगी आप S.S.C. होंगे, कुल का नाम रोशन करेंगे, कई महत्पूर्ण कारे करेंगे, समाज सिवा में रुची बढ़ेगी, राजनीती कलाव मिलेगा, राजनीती में महत्पूर्ण पद मिलेगा, जदि आप लेखक हैं, साहितेकार हैं, पत्रकार हैं, ताज आपको चतुरतिक व पड़ेगी, राजनीतिक लाव मिलेगा, बड़े पैमाने पर सफलता मिलती वे दिख रहा है, भाग उसे सारे कारे संपन्द होंगे, माता पिता से आज आपका मन परसंद रहेगा, सौधानी के अबरतनी है, स्वास्त को ले करके सचेतर हैं, रोग और शत्रु को हलके में न ले, उपाय क्या करना है, ओम नमाशिवाए, मंतर का जब करें, आपके लिए चार हैगा, सुभं के साथ, सुभं के नीला, लक मीटर है आठ, हरी कृष्णा, बात करते हैं, ब्रिशिक राशी की, जो ब्रिशिक राशी की जातक हैं, आज आपको ध्यान रखने का आपको सुभं कारे से धन मिलेगा, आपकी योजनाय सफल होते हुए ठिक रही है, परतिष्ठा में ब्रदी होगी, आपके जो अपने भाई बहने परिवारिक लोग हैं, उनके बीच में रहेंगा, आज आपको सुख के संसादनों का ब्रदी होगी, सुख में ब्रदी होगी, सुख से पर नियंत्रा रखे, उपाय का करें, गरीबों को वस्तर दान करें, और पसो पक्षी को धाना पानी देना न भूले, सुभंके आठ, सुभरंगे सिंद्री लाल, लक्मीटर नो, हरी क्रिश्ना, बात करतें धनुराशी की, जो धनुराशी की जातक हैं, आज का दिन आपक चिंतित हो सकते हैं, आज आपका बैपाद बढ़ेगा, मैला मित्र का सहयोग मिलेगा, लेखक हैं, आज आपका नाम बढ़ेगा, आज आपको एसपत परतिश्ना ब्रदी होगी, देश-फिदेश की आतरा हो सकती है, माता का सुख मिलेगा, पिता का सहयोग मिलेगा, पत्नी को नोक्री मिलेगी पत्नी को जो बहुत दिन से बात दिवाद चला रहा समाप्त होगा दोनों मिलके कुछ आज अच्छा करने वाले हैं उसके लिए आज का दिन पैतरी है सौधानी के अबरत नहीं है समय का सुधत प्योग करें उपाय क्या करना है माता लक्षमी जी के अरातन हैं आज आप वाहन खरिदने का आउसर मिलेगा वाहन के लिए इसका दिन बहुत अच्छा है रोगों सत्र परास होंगे माता पिता का शूप मिलेगा नए कारियों से धनलाव मिलेगा सिर्ग निड़े लेने से बच्चे हैं आज आपको नुकसान हो सकता है नए वैपार करन समाब्त होगा कुछ पुराने सत्र होंगे जो परास्त होंगे और खटेंत्रकारी विफल रहेंगे अपने अतिंद्री ग्यान की बात सुने सौधानी के अबरतनी अतधिक बैक करने से बचें उपाय का करना भगवान सियू की अरादना करें शुबंक तीन सुबरंग नीला करते हैं कुम्भराशी की जातक हैं आज आपके सभी योजनाएं सपल होते हुए दिख रही है उतर उतर विकास होगा नए प्रकार की कारियों से आपको लाप मिलेगा दूर देश के आत्रा हो सकते हैं विध्यार्थ्यों के लिए आज का दिन बैतरी ने जदी आप कैरियर क को बड़े अच्छे इंस्ट्यूशन में प्रवेश मिल सकता है करियर को ले करके आपकी चिंता सबाप्त होगी मान सम्मान में बढ़ोतरी होते हुए दिख रहा है पिता का सुख मिलेगा माता पिता का लाब मिलेगा मन प्रफुलीत रहेगा दूर दीश के आत्रा हो सकती है भाग याप कनकूल है भाग इसे सारे कारे संपन होंगे जिद रियल स्टेट टॉपल्टी माइस पेट्रोलियम गैस इंदन और केमिकल की फिल्ड में कारे करना चाहते है तो आज कर दिन आपके लिए बैतरी ने उसमें आप भाग यह जमा सकते हैं आपको लाफ मिलेगा एक स्भाइ क्या करना सदेख के सामने देपक जिलावें काली वस्तू का दान करें चड़ियों को दाना पानी देना नहोंले सुबंक है आठ सुब्रंग है आठ लक्मीटर है 8 हरे कृश्ण बात करते हैं मीन रासी की जो मीन रासी की जा तक है आज का दिन आपके लिए बहुत ब को I'm gonna του कुछ बड़ा कर सकते हैं तो ध्यान रखना कि कुछ बड़ा करने की ज़रुत है आज आपकी महतो कांच्छा है मूंगी सिक्षा में आज बुच पूर्पर प्राप्त हो सकता है अब हम बात करेंगे गुरू के नुसके में आज हम आपको बताएंगे यह जो दीन होते हैं सरातन धर्मों में अपने भारती धर्म गरंथों में सातों दिन किसे ने किसी देवी देविता के लिए समर्पित है उसमें जो शुक्रवार है खास तोर से माता लच्मी जी के लिए समर्पित होता है तो आज हम आपको बताएंगे कि शुक्रवार के दिन दस खास ऐसे उपाय करें जिससे धन की जो दिशाती देवी है माता जो आपके घर में शुक सम्रिदी का बर्दान देती है तो आई ये उपाय बताते हैं सुबो उठते ही क्या करें कि मालक्ष्मी को नमन कर सफेद वस अधान करें और मालक्ष्मी के स्री शुरूप और के चित्र के सामने खड़े होकर स्री शुक्त का पाट करें और कमल का फूल अर्पिक करें अगर आप घर से काम पर निकलते हैं तो थोड़ा से मीठा दही खाकर जुरूर निकलें इससे आपकी चीजे ठीक रहेंगे अगर पति-फत्री में तनाव रहता है तो शुक्रवार के दिन आपने सेन कक्ष में प्रेमी पक्षी जोड़े की तस्वीर लगावें इससे आपका दामपत्ती जीवन अच्छा होगा अगर आपके कामबे और रोधार आए तो शुक्रवार के दिन काली चीटियों को शक्कत डालना न भूलें शुक्रवार को माता लक्षमी की मंदिर जाकर शंक, कौडी, कमल, मकाना, बतासा मा को अर्पित करें यह सब महा लक्षमी मा को बहुत प्री है, ऐसा करने से आपके घर में धन-धान की सिति मजबूत होगी गज लक्षमी मा क्यों पाष्णा करें, ऐसा करने से संपत्य और संतान की प्राप्ती होती है लक्षमी में महें मा का एक रूप अन्न भी है कुछ लोग क्रोधाने पर भोजन की थाली फेक देते हैं इस तरह की आदत धन परिवारिक सुख के लिए नुक्सान धायक होती है ऐसा आप गलती से भी न करें घर में अस्थाई सुख सम्रिदी है तो पीपल के ब्रिक्ष की चाया में खड़े रहकर लोहे के बरतन में जल चीनी घी तता दूद मिलाकर पीपल के ब्रिक्ष की जड़ में डालने से घर में लंबे समय तक सुख सम्रिदी रहती है और लक्षमी का वास होता है घर में बार बार धन्हानी हो रही है तो आप विरवार के दिन घर के मुख्य द्वार पर गुलाल चड़कर और गुलाल पर सुधगी का दो मुखी दिपक जलाना चाहिए दिपक जलाते समय मनही मन यह कामना करनी चाहिए कि भविष्ट में घर में धन्हानी का सामना न करना प तो चोटे चोटे उपाए बड़े करते हैं तो आपके घर में शुख सम्रेदी यस बैभाव और माता लक्ष्मी की चीर अस्थाई निवास होगा तैसा जुरूरा जमावे आपके लिए फायदे बंद होगा हम बात करेंगे आज की दिन जनमे जातकों के बारे में आज 28 तारिक जिन दर्शकों का जन्मदीन हुनके जन्मदीन की बहुत भद बधाई धेरों शूख कावनाए आपका जन्मदीन सुभ हो मंगल में हो आपको प्रगत करें आगे बढ़ें आपका चतुरदिक विकास हो, सुख समरिदी यस्पत पर्थिष्ठा में पृद्धी हो, हैपी बर्डे, आज जिन दर्शकों का जर्मदीन है, उनका मुलांक एक होता है, जो एक नंबर के लोग होते हैं, बड़े महतपोर होते हैं, उनके अंदर परसाशनिक चमता होती है, न दूजपत पराप्त करेंगे, और उतरों तक विकास होगा, तो देखा जाते हैं, वर्स आपके लिए काफी अच्छा है, जदि आप परसाशनिक चमता होती है, तो आप परसाशनिक अधिकारी होने का योग बन रहा है, अगर आप राजनिती में दूजपत प्राप्त कोई भी परिस्रम का कारे करते हैं, या इस बर्स पर्यास करते हैं, तो उसमें आपको बड़ी सफलता मिलेगी, जनवरी से लेकर के जून तक का कालखंड आपके लिए उतरोंतर सफलता का है, विकास का है, चतुर्दिक विकास होगा, शरड़िम होगा, जो पर्यास करेंगे उसमें आपको बड़ी सफलता मिलेगी, घर के लिए अच्छा है, भो मिभान प्रापल्टी के लिए बहुत ही सर्वता में है, पुना जुलाई से लेके दिसंबर तक का कालखंड आपके लिए महता पोड़ है, इसमें उतरोंतर विकास, मान सम्मान पत पर्तिश्रा में बरि सब्सक्राइब आपको जन्मदीन की भाग की पुरूमपसा जितना ही, फिर हम आप से कालिसिस में जीवक्त मिलेंगे, तब तक किलिए मुझे बिज़े ईजाजद, नमस्कार झाल, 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 झाल